आप ये डैशबोर्ड देख रहे हैं, ये चार्ट देख रहे हैं। एक तरफ तो आपने नक्षत्र की तालिका देख रहे हैं, ये इसलिए लगाई गई है ताकि आपको याद हो सके कौन से नक्षत्र से कौन सा अल्फाबेट आता है। और आप लेफ्ट हैंड साइड देख सकते हैं मैंने कुछ नाम लिखे हुए हैं। अब इन नाम से आप क्या समझते हैं वो भी मैं वीडियो के आगे बताऊंगा। उससे पहले ही आप टिक देख रहे हैं, यहाँ पे एक टिक यहाँ लगा है, एक टिक यहाँ लगा है, तो ये कार्य आप कर लीजिए अगर आपको लगता है। और अब मैं नाम की बात यहाँ करता हूँ। पार्ट वन में आपने अल्फाबेट देख लिया था, कोशिश की थी, बेहतरीन रिस्पॉन्स आया है। अब हम पार्ट टू की बात करेंगे। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे नाम लिखा है मैंने, जीविका लिखा है, नामरा लिखा है, पारू लिखा है, पीयूषी लिखा है, सेजल लिखा है, वारी लिखा है। इसी तरीके से बहुत सारे नाम लड़के या लड़कियों के हो सकते हैं। अगर आप ध्यान से इनका मीनिंग देखें, अगर आप जिनको नहीं पता वो इनका मीनिंग आप ऑनलाइन देख सकते हैं, कहीं भी या किसी विदेशी से पूछ सकते हैं। इन सभी का मतलब कहीं ना कहीं पानी से आ रहा है, वाटर से रिलेटेड इनका मतलब आ रहा है। तो आज कहने का मतलब क्या हुआ मेरा कहने का मतलब कैसे पता लगे कि या फिर आपके पास आप ऑनलाइन कुंडली मिलान कर रहे हैं या कोई रिश्ता आया है और आपको उसके जो लड़के का नाम है, लड़की का नाम है, उसमें कहीं ना कहीं पानी की महक आ रही है, उसके नाम में कहीं ना कहीं पानी जुड़ा हुआ आ रहा है और आपकी कुंडली इस बात की पुष्टि कर रही है कि आपके स्पाउस का नाम ऐसे स्पाउस के साथ होगा जिसके नाम में कहीं ना कहीं पानी का मिलान होगा, तो समझिए वो मैच आपके लिए है, उस पर आप फोकस रहिए, उसको हाथ से मत जाने दीजिए। ये बहुत क्वेश्चन पूछा है और बहुत सारे लोग आते हैं कि रिक्वेस्ट करते हैं कि हमारी मैचिंग 10-20 चार्ट दे देते हैं, हमने की है, उनके पैसे इसमें ख़राब होते हैं। तो ये उनको बताने के लिए है ताकि वो उनमें से शॉर्टलिस्ट करके ही अपनी कुंडली भेजे, ताकि उनकी जो पैसे जो उन्होंने इकट्ठे किए हैं, जो कमा रहे हैं बड़ी मेहनत से, उसको ज़्यादा व्यर्थ ना कर सकें। चलिए अब क्या है, अब आपने देखना है सप्तम भाव। मैं पहले ही बता चुका हूं, बार बार इस पे फोकस कर रहा हूं कि 7th house का सारा खेल है और 7th house से हमें पता लगता है नक्षत्र, इसका मालिक, इसका क्या नक्षत्र किसके डिपॉजिटर में बैठे, सारा कुछ हमें 7th house से पता लगता है। तो अब मैं यहां कहने क्या कहने चाहता हूं उस बात को आप सुनिए। अगर आपका सेवंथ लॉर्ड, जो आपका 7th house है, सेवंथ लॉर्ड, अगर आपका सेवंथ लॉर्ड और 7th house में आपके इस वाले घर में कोई ऐसा नंबर आ जाए जिसका पानी से संबंध होता है। अब मैं जिन्होंने एस्ट्रोलॉजी जिनको आती है तो उनको पता है 4 नंबर, 8 नंबर और 12 नंबर। 4 नंबर कैंसर चंद्रमा का होता है, पानी से होता है। 8 नंबर स्कॉर्पियो होता है, वृश्चिक होता है, पानी से संबंधित होता है। और 12 नंबर पाइसिस जो होता है, मीन राशि होती है। ये तीनों के तीनों राशियां जो हैं वो पानी तत्व की राशि है, वाटर एलिमेंट्री साइन है, वाटरी साइंस है ये, इसको आप नोट कर लीजिए। और अगर आपको अपने लग्न चार्ट पे यहाँ इन तीनों में से कोई एक नंबर या 4 दिख जाए या 8 दिख जाए या 12 दिख जाए, ये समझिए आप, 4 8 12 में से एक नंबर भी अगर आपको दिख जाए और रिश्ता जो आया है उसके नाम में अगर आप सर्च करेंगे, उसका नाम ऑनलाइन कहीं भी सर्च करेंगे, डिक्शनरी से सर्च करेंगे और पानी का संबंध है, तो आप उस, उस मैच को कंसीडर कीजिए, वो मैच आपके लिए अच्छा हो सकता है। चलिए, एक केस तो ये हो गया। अब कई बोलेंगे कि भाई हमारी कुंडली में ऐसा नहीं है, तो हमारे हस्बैंड या वाइफ का नाम में पानी का तत्व आ रहा है, तो आपकी जो ये जो व्याख्या आपने की है वो गलत की है। देखिए, जो मैं भी आपको व्याख्या कर रहा हूँ ये मैंने अपने गुरुओं से सीखी है, अपने पिता से समझी है, अपने स्पिरिचुअल गुरुओं से सीखी है और उन्होंने अपने गुरुओं से सीखी है। तो ये जो चीज़ें साइकिल चलते आ रही हैं, कहीं ना कहीं सबने कहीं ना कहीं वेदा से पढ़ी है, वेदा से सीखी है। कोशिश ये होती है आपको चीज़ें बताई जाएँ। कई एस्ट्रोलॉजर इस चीज़ों को छुपा लेते हैं और आपको नहीं मिलेगा, आप मैं गारंटी देता हूँ, आप पूरे यूट्यूब पे पूरे ऑनलाइन छान मारिए या किसी एस्ट्रोलॉजर से पूछिए, वो आपको ये नहीं बता पाएंगे। तो ये सिंपल तरीका है, आप यहां से बता सकते हैं। ठीक है जी, अब आगे चलते हैं। अगर केस डिफरेंट हो, यहां पे कोई नंबर लिखा हो 1 से लेकर 12 तक कोई नंबर, लेकिन 4 8 12 नंबर ना लिखा हो, तो मतलब यहां पे कौन सी, या तो राशि होगी फायरी तत्व, अग्नि तत्व की राशि होगी, या फिर यहां पे पृथ्वी तत्व की राशि होगी, इस तरीके से राशि हो सकती है, या फिर वायु तत्व की राशि होंगी, द्विस्वभाव राशियां होंगी, लेकिन 4 8 12 मान लीजिए इसमें से नहीं है। लेकिन अगर 7th house का मालिक जो है, 7th house का मालिक, कोई भी मालिक यहाँ पे हो सकता है, आपकी कुंडली में जाकर ऐसे घर में बैठ जाए, मान लीजिए आपकी कुंडली में 7th house का मालिक बैठा हुआ है तीसरे घर में, और यहाँ पे 4 8 12 में से कोई नंबर प्रेजेंट हो, तब भी यही कंडीशन होल्ड होगा जो पहले है ना। सिंपल, बहुत सिंपल है ये। चलिए, एक केस तो ये हो गया। अगर ऐसा ना हो, नहीं इसमें प्रेजेंट हो, मानते हैं नहीं प्रेजेंट हो, और 7th house का जो मालिक हो ऐसे नक्षत्र में प्रेजेंट हो, ऐसे नक्षत्र में जाके प्रेजेंट हो, वो कोई भी इनमें से नक्षत्र हो सकता है, ऐसे नक्षत्र में प्रेजेंट हो और जिस नक्षत्र का मालिक, जिस नक्षत्र का मालिक या तो चंद्रमा हो या फिर मंगल हो या फिर बृहस्पति हो, तो भी हो सकता है ये केस। तो मुझे लगता है ये सबसे सिंपल तरीका है आपको बताने का। Part 2 मैं आपको स्टेप बाय स्टेप तोड़ तोड़ के स्लो स्लो बता रहा हूं ताकि आप चीजों को समझ सकें, उसके नोट्स बना सकें। तो नोट्स बनाने के लिए कोरा पे भी बना सकते हैं, इंस्टाग्राम से जुड़ जाइए, हमारे भी दोस्त बन जाइए, हमें भी फॉलो कर लीजिए, आपको वहां से प्रॉफिट होगा, कुछ ना कुछ तो आपको हमारी वीडियो से सीखने को मिलेगा। और एस्ट्रोलॉजी मानिए अगर आप प्रोफेशन निष्ठा के साथ करते हैं, इसमें बहुत आपका रिस्पेक्ट है, आदर है और आपका मान सम्मान है। डेफिनेटली अगर आप अच्छे एस्ट्रोलॉजर हैं, आप अपनी इनकम भी इससे कमाएंगे अपनी दक्षिणा के फॉर्म में। तो कभी भी आपको ओवर कॉन्फिडेंट नहीं होना है, अपने आप को ब्रह्मा नहीं समझना है। सीखते रहिए, सिखाते रहिए, आप बहुत सीखेंगे, दूसरे बहुत कुछ सीख जाएंगे। तो आज बस इतना ही। आशा करता हूं आपको ये समझ में आ गई। बहुत सिंपल था।
वीडियो को बार बार सुनिए और उसको अप्लाई कीजिए। और क्वेश्चन कमेंट बॉक्स में ऐसा पूछिए कीजिए जी हमने कैलकुलेट किया, ये निकला, क्या ये सही है? तो मेरे लिए आसान होगा, हाँ वो सही है। तो राइट वहां पे जो इमोजी आपके लिए यूज किए जा रहे हैं उसका मतलब राइट का मतलब हाँ है। अगर आपको लाइक किया जाता मतलब हाँ है आपके आंसर के लिए, अगर डिसलाइक किया जाता कुछ ना कुछ कमी है आपके कमेंट में या ना है हमारी तरफ से। तो ये आप इमोजी को भी सीखिए। तो आज बस इतना ही, सब कमेंट मत कीजिए, पोलाइट रहिए और आगे बढ़ते रहिए। नमस्कार, जय माता दी।